कि है गाइज वेलकम टू ग्रेट अप्ग्रेट ध्यान देना पर्पूटेशन का सीरी स्टाथ है अर्पूटेशन के सीरी हम लोग ने फंडामेटर प्रेशन मल्टिप्लिकेशन फर्पूटेशन खतम कर दिया अभी सब्सक्राइब इसकी दो वीडियो मिलेंगे यह वाला वी तो पूला मतलब क्या तुमारे पास अपजेक्ट है असको तुम लोगको लीनेरल्ली अरेंजने करते किना सर्कल में अरेंज करना मतलब कि a b c i d ये लीनेरली अरेंज हो गया ए एक चीज़ सबसे इंपोर्टन हां दुनिया भर को यह कुछ भी नहीं बताने तुमको सिधा पॉइंट के बार बता तो सर्कुलर पर्मूटेशन में अरेंज करने के लिए मतलब सर्कुलर पर्मूटेशन के लिए याद रखना हमेशा हम लोग एक को रेफरेंस मानते हैं कि उसके आराऊंड हम लोग सबको करेंगे टूंब कैसी को रेफरेंस मैं और यह वोग इसरेंजस करते गए कैसे करेंगे ס सबक्रावग है यहां पर सर्कल में अब्सक्राटिंग पॉइंडिंग मालूम समझ में आ गया very good本当 स्बसे इंप्रेंट चीज अगर तूम तुम्हें अरेंज करना है तुम्हें अरेंज करना है एन आपजेक्ट को बाइटेकिंग एन अरेंज करना है एन आपजेक्ट को सब सब को एक साथ अरेंज करना है एक साथ समझ में आ रहा है ? तो how many ways are there are 6 factorial ways समझ में आ गया है मतलब अगर 10 लोगों को तुमें circle में arrange कर रहा है तो formula है n-1 factorial formula क्या है n-1 factorial समझ में आ रहा है एक को reference लेंगे इसलों उसको arrange नहीं करेंगे 10-1 मतलब 9 factorial कितना factorial 9 factorial समझ में आ रहा है n-1 factorial तो समझा हम लोग किसे एक को रेफरेंस करें क्योंकि सर्कल का स्टार्टिंग पॉइंडिंग पता है सेकंड कोशन अगर क्लॉक्वाइज और एंटी क्लॉक्वाइज समझ में आ रहा है अगर समझा है अगर समझा है अब बताओ डी सी बीची या डी सी बीची दोनों सेम है न समझ में आ रहा है तो यहां पर एन माइनस वन फैक्टोरेल अपॉन टू वाला फामना लगेगा जब क्लॉक्वाइज और एंटी क्लॉक्वाइज से लग नहीं रहते हैं आप देखो यह कोशन पी आरा लाइक हम लोग ने डिस्टिंग पर्मुटेशन अभी जस्ट किया सम इतने भी लोग है इसमें बे तो त्व तो तीन बहर आया है तो जितने भी लोग है टोटन अथाल से से वन माइनस करने के मड़िए या उन माइनस में क्ला चेल है अगर तुम n को अरेंज कर रहे हो taking r at a time तो circular permutation का यहां पर सिदह सिदह फॉर्मला npr upon r समझ में आ रहा है मतलग तुम 7 को अरेंज कर रहे हो circle में by taking two at a time by taking two at a time समझ में तो तो फॉर्मला आएगा 7p two upon two two factorial नहीं तू हां अगर anti clockwise और clockwise उसमें अलग नहीं रहेगा सेम रहेगा तो फॉर्मला यहां पर आड़ था यहां पर क्या जाएगा टूर्स समझ में आ गया तो n-1 factorial circular permutation के general formula एक को रेफ्रेंस लेते हैं अगर clockwise anti clockwise सेम रहेगा तो n-1 factorial divided by two बट अगर पी सेम है तो डिस्टिंक पर्मुडेशन को नॉलज यूज करके अगर तुम एन में से सिफ आर को यह अरेंज कर रहे हो एक साथ लेकर समझ में आ रहा है तो n-p-r upon अगर उस साथ में लेने में भी anti clockwise और clockwise दुनों सेम है अलग-अलग नहीं है anti clockwise and clockwise are not different तो n-p-r upon 2-r I hope तुमको यह formula वाला वीडियो समझा रहेगा इसका जो next lecture रहेगा next video रहेगा playlist में आप देख सकते हो वो मेरा sums की उपर रहेगा उसमें 7-8 question solve कराने वाला हूँ अगर कुछ भी doubt रहेगा formula के basis formula के उपर तो तुम लोग comment section में mention कर सकते हो comment section में पूछ सकते हो thank you for watching this video